नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तमाम दर्शकों का स्वागत है आपके हरदिल अजीज कार्यक्रम बिहार बिहान लाइव में। आपके साथ मैं हूं आपकी दोस्त और होस्ट शादमा हसन। दर्शकों, हर सुबह आप पर निर्भर करती है कि आप उसे कैसा बनाना चाहते हैं। जी हाँ, प्यारी सी सुबह का आगाज़ हो चुका है और ये सुबह कैसी होगी ये आप पर ही डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार इसे लेते हैं। पॉजिटिव वे में लें और अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए सकारात्मक प्रयास करें। जी हाँ, जीवन में कुछ भी ख़त्म होने जैसा नहीं होता दर्शकों, बस हमें ज़रूरत होती है कि एक पॉजिटिव सोच के साथ जो भी प्रॉब्लम्स चल रहे हैं या जो बीत चुका है उससे बाहर निकलें और अपने वर्तमान में जिएं। भूतकाल से निकलकर अपने भविष्य के बारे में सोचें और वर्तमान को बेहतर बनाने की कोशिश करें तो निश्चित तौर पर हमारा जो आने वाला भविष्य होगा वो सुनहरा होगा। इसके लिए ज़रूरी होता है कि अपने सोच को हमेशा सकारात्मक रखें, हमेशा पॉजिटिव रखें, अपने विचारों को उम्दा रखें। जी हाँ, इसलिए तो हमारी यही कोशिश होती है कि अपने पहले सेगमेंट के माध्यम से हम आपको मोटिवेट कर सकें। तो आइए देखते हैं हमारा पहला सेगमेंट कि आज क्या कुछ अनमोल वचन में हम देखेंगे। आइए जानते हैं।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था, मैं इस बात को स्वीकार करने के लिए तैयार था कि मैं कुछ चीजें नहीं बदल सकता।
आज प्रसिद्ध गज़ल गायक मेहंदी हसन का जन्म हुआ था। जी हाँ, राजस्थान के लूणा गांव में 18 जुलाई 1927 को जन्मे मेहंदी हसन का परिवार संगीतकारों का परिवार रहा। कलावंत घराने में उनसे पहले की 15 पीढ़ियां भी संगीत से ही जुड़ी हुई थी। संगीत की आरंभिक शिक्षा उन्होंने अपने पिता उस्ताद इस्माइल खान से ली थी। दोनों ही उन और चचा से भी ली थी। दोनों ही ध्रुपद के अच्छे जानकार थे। भारत पाक बंटवारे के बाद उनका परिवार पाकिस्तान चला गया था। शहनशाह गज़ल के नाम से लाखों लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाने वाले रूहानी आवाज़ के धनी मेहंदी हसन ने 13 जून 2022 में हम सबको हमेशा के लिए अलविदा कह दिया था। आज उनकी पुण्यतिथि है, उन्हें हम खराज अकीदत पेश करते हैं, उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। इसी के साथ दर्शकों आपको बता दूं कि आज हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता राजेश खन्ना का निधन हो गया था।
ऊपर आका और नीचे काका, ये कहावत मशहूर थी जब राजेश खन्ना सुपरस्टार थे। जी हाँ दर्शकों, आपको बता दूं कि आखिरी खत उनकी पहली फिल्म थी और हिंदी सिनेमा के वो पहले सुपरस्टार थे। उनका फिल्मी करियर बहुत ही शानदार रहा। उन्होंने अपने फिल्मी करियर के दौरान 180 फिल्मों में काम किया। राजेश खन्ना को तीन बार फिल्म फेयर अवार्ड, चार बार बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट अवार्ड मिले थे। साथ ही उन्हें 2005 में Filmfare life time achievement award से भी सम्मानित किया गया था। साथ ही 2013 में मरणोपरांत पद्म भूषण अवार्ड से नवाजा गया था। 29 जनवरी 1942 को अमृतसर, पंजाब में जन्मे राजेश खन्ना की शादी डिम्पल कपाड़िया से हुई थी। 18 जुलाई 2012 को कैंसर के कारण राजेश खन्ना ने हम सबको अलविदा कह दिया था। तो आज उनकी पुण्यतिथि पर हम उन्हें शत शत नमन करते हैं, भावभीनी श्रद्धांजलि देते हैं। इसके साथ ही दर्शकों, आपको बता दूं कि आज हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध पार्श्व गायिका मुबारक बेगम का निधन हुआ था। जी हाँ, हिंदी सिनेमा की मशहूर पार्श्व गायिका मुबारक बेगम का जन्म राजस्थान के झुंझुनू में हुआ था। मुबारक बेगम ने अपने करियर की शुरुआत रेडियो से की थी। अपने समय में लाखों दिलों पर राज करने वाली प्लेबैक सिंगर मुबारक बेगम की लंबी बीमारी के बाद 18 जुलाई 2016 में 80 वर्ष की उम्र में मुंबई के जोगेश्वरी स्थित उनके घर में निधन हो गया था। आज हम उन्हें खिराज अकीदत पेश करते हैं, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। इसी के साथ दर्शकों, अब वक्त है कि हम अपने कार्यक्रम में उस मुकाम पर पहुंच चुके हैं, उस पड़ाव पर पहुंच चुके हैं जहां हम आपकी मुलाकात अपने बेहद ही ख़ास मेहमान से करवाते हैं। अपने मेहमान से आपकी मुलाकात करवाऊं उससे पहले आपसे कहना चाहूँगी दर्शकों की हर तबके का उत्थान ज़रूरी है। जी हाँ, हर तबके का उत्थान ज़रूरी है, हर गरीब का सम्मान ज़रूरी है। भगवान होना तो दूर की बात है, बनना इंसान को इंसान ज़रूरी है। जी हाँ दर्शकों, आज बहुत ज़्यादा भागम भाग है जीवन में, हम अपनों से भी पीछे छूट जाते हैं तो परायों की क्या बात करें। लेकिन कहीं ना कहीं हमें ठहरना होगा। इस भागम भाग भरे जीवन में कुछ पल अपनों के लिए, कुछ पल अपने समाज के लिए निकालना होगा, तब जाकर हम समाज में एक सकारात्मक परिवर्तन लाने में अपना अहम योगदान दे पाएंगे। जी हाँ दर्शकों, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके जीवन में कष्ट होता है लेकिन वो किसी से कह नहीं पाते। ज़रूरत है आज हमें समझने की। इसके लिए ज़रूरी होता है कि हम अपने आसपास भी नज़र रखें और देखें कि किसे हमारी ज़रूरत है और समाज में एक सकारात्मक परिवर्तन लाने में अपना अहम योगदान दे पाएँ। इसके लिए बहुत ही ईश्वर ख़ास लोगों को चुनता है और ऐसी ही ख़ास लोगों में से एक ख़ास इंसान आज हमारे बीच हैं जो कि समाज सेवी हैं। जी हाँ दर्शकों, आपको बता दूं कि आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है राजेश राज को, जो कि समाज सेवी हैं। उनके बारे में हम और भी बहुत सारी बातें करेंगे, बहुत सारी बातें हैं जो आपके बारे में जाननी है, हमारे दर्शकों को आपके बारे में बताना है। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम Bihar Bihan लाइव में।
आपके बारे में बहुत सारी बातें हैं जो हमारे हमें मुझे अपने दर्शकों को बतानी है। जैसे कि आप तो समाज सेवी हैं ही, साथ ही साथ आप राइटर भी हैं, आप थिएटर से भी जुड़े रहते हैं और सिंगर भी हैं। तो आपकी और भी बहुत सारी खूबियां हैं जो एक एक करके मैं अपने दर्शकों के सामने लाऊंगी, लेकिन फ़िलहाल बातें जो करूं वो ये कि आज इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे है। जैसा कि मैंने अपने दर्शकों को बताया कि उनका पूरा जीवन समर्पित रहा समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए।
जी।
नोबेल पुरस्कार विजेता और पूर्व राष्ट्रपति दक्षिण अफ्रीका के। क्या कहना चाहेंगे आज वर्तमान में इस दिन की खासियत के बारे में बात करूं, इस दिन के महत्व की बात करूं तो क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
देखिए मैम, आज बहुत ही खास दिन है और नेसा नेशनल मंडेला जी का जो जीवन रहा वो लगातार समाज में जो भी हित काम रहा उसमें लगातार रहे और ख़ास करके वो नस्ल भेद के लिए काम किए। तो आज के युवाओं को, महिलाओं को ये सोचना पड़ेगा कि आपके पास में अगर बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है या बहुत बड़े पद पे नहीं है तो उसके लिए समाज सेवा करना ज़रूरी नहीं है कि आप पद पे हैं तभी आप समाज सेवा कर सकते हैं। आप एक इंसान हैं, आम इंसान हैं, आपको सोचना होगा कि भगवान ने आपको बनाया है और बड़ी फुर्सत से बनाया है, ये सोचना होगा, ये फील करना होगा। और जो दूसरे इंसान है जिसके पास कुछ भी कमी हो, चाहे वो दिव्यांग हो या उनके पास पैसे की कमी हो या उनकी भूख लगी हो, तो आपके पास में थोड़ा सा भी खाना हो सकता है, थोड़े से वस्त्र हो सकते हैं, उनको दे करके आप समाज सेवा कर सकते हैं।
राजेश साहब, आपसे थोड़ी बहुत बात की, की अभी हमने। अब आपके बारे में अगर बात करूं, किस प्रकार आपका रुझान जो है वो समाज सेवा की तरफ हुआ, आप समाज सेवी कब और कैसे बने?
देखिए, बचपन से ही हमारा समाज सेवा में रुझान रहा, चूँकि एक ऐसे स्कूल में पढ़ते थे जहां बच्चों को ये सब चीज़ दिखाया जाता था कि कोई गरीब है, असहाय है, उनके हाथ से भी कंबल, उनके हाथ से भी खान पान का सामान बांटा जाता था। मैं हेलन पॉल एक मैडम हैं जिनका स्टूडेंट रहा, चर्च में मैं पढ़ा। चूँकि हमारी ज़िंदगी बहुत गरीबी से गुजरी, पापा जी ठेला चलाते थे, तो इतना पैसा नहीं था कि बढ़िया स्कूल में डाल सके, लेकिन मेरे लिए one of the best school था क्योंकि मुझे हर चीज़ सिखाया गया और वहाँ पे समाज सेवा का ऐसा गुण लगा जो आज पूरे जीवन में है और अंतिम तक रहेगा। क्योंकि देखिए, दर्द सबको होता है और उस दर्द को सहने में इतनी इतनी कष्ट होती है कि मत पूछिए, और उस दर्द को थोड़ा सा आप ले लेते हैं तो उनको इतना आराम होता है और जीवन भर आपको याद करेंगे, भगवान से बढ़ करके आपको मानेंगे और आप जो भी करेंगे उसमें आप फलित फुलित होगा, आपके बच्चे, आप खुद आप स्वस्थ रहिएगा, उनकी जो दुआ लगेगी। मंदिर मस्जिद जाने से सब सही है, वहाँ भी जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि वहाँ आपको भगवान मिलेगा। भगवान तो आपको इंसान में ही मिलेगा, क्योंकि आप खुद इंसान हैं, इंसान की सेवा करने से ही मिलेगा।
बेशक, और कहते हैं ना कि ईश्वर भी तभी प्रसन्न होते हैं जब आप उसके बंदे का ख्याल रखते हैं।
बिल्कुल।
और जब भूखे को रोटी मिल जाए, तन ढकने को कपड़ा मिल जाए, तब उनकी अंदर से जो दुआएं निकलती हैं ना, वो सीधे आपके हक में बेहतरी के लिए होती हैं और वो सीधा ईश्वर से जा मिलती हैं और आपकी बेहतरी के लिए वो काम करती हैं।
हमें भले उस वक्त ना समझ में आए, ना दिखाई दे, लेकिन जब कभी हम मुश्किलों में पड़ते हैं तो वो ढाल के तौर पर हमारे पास खड़ी रहती हैं वो दुआएं।
जी जी।
बहुत सही बात कही आपने और आपका जीवन संघर्षों से भरा रहा और उस संघर्ष को आप भूले नहीं, उसे आपने अपने अंदर जज्बे के तौर पर लिया, ये काबिल तारीफ़ वाली बात है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और इस तरह से आपका रुझान शायद समाज सेवा की तरफ हो गया कि समाज में दर्द है।
बिल्कुल, लगातार हम लोग, लगातार हम लोग काम कर ही रहे हैं, उस बेस पे हम लोग काम कर रहे हैं लगातार।
जी। तो किस प्रकार आप कार्य करते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैम, पहला सबसे पहले होता है रोटी की आवश्यकता। अगर रोटी ना हो तो ना भजन होगा और ना ही वो पढ़ाई होगा। तो सबसे पहले उन महिलाओं को हम लोग ने जोड़ा जो महिलाएं अशिक्षित हैं और उनके पास सपने बड़े बड़े हैं उनके बाल बच्चों के, लेकिन उनके पास पैसे नहीं है। तो उनकी जो सबसे बड़ी खूबियाँ होती है महिलाओं के, जैसे सिलाई करना, अच्छे अच्छे खाना बनाना या मेहंदी लगाना, ये सब सारी चीज़ों की हम लोगों ने ट्रेनिंग दिलवाएं एक्सपर्ट से। और एक ग्रुप में उन लोग को बुलाया गया। एक संस्था है नई दिशा परिवार, उसके माध्यम से भी और कई संस्थाओं के माध्यम से। सरकार भी इसमें बहुत सारी पहल करती है कि आप ऐसे ऐसे अगर कैंप लगाते हैं तो वहाँ के अनुमंडल पदाधिकारी या उनके जो सरकारी पदाधिकारी वो मदद भी करते हैं, पैसे से भी मदद करते हैं या अपने आकर के उनको प्रोत्साहन भी करते हैं। तो उनको सिखाया गया। तो 400 से ऊपर ऐसी महिलाएं हैं जो स्वरोजगार हो चुकी हैं, आत्मनिर्भर हो चुकी हैं और वो अपने बच्चों को स्कूल भेज रहे हैं और उनके बच्चे भी बड़े बड़े डॉक्टर इंजीनियर बन रहे हैं। तो ऐसे तो पहले उनको ये दूर किया। दूसरा है कि आप अगर आप कमाने खाने में लग जाते हैं तो आपका खान पान का समय बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो उसमें भी हम लोगों ने एक्सपर्ट्स को बुलाया, एक्सपर्ट्स को बुला करके बताया कि आप समय पे खान पान करें और ये चीज़ें ना खाएं जिससे आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाता है, क्योंकि घर में आप ही कमाने वाले हैं और आप बिगड़ते हैं तो पूरा का पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा। तो ये सारा चीज़ उनको जाना, तो उनके स्वास्थ्य भी अच्छे रहें और आज आगे बढ़ रहे हैं समाज में। इस तरह की कई कामें हम लोग हमारी संस्था से या हम लोग के ग्रुप से या हमारे दोस्त सर्किल से या हमारे फैमिली से, हमारे परिवार के लोग भी लगे रहते हैं और हमारे परिवार के लोग भी आसपास के देखते हैं कि जो उनकी कमी नहीं है। सबसे बड़ी बात मैम, आप देखेंगे कि बड़े बड़े बिल्डिंग है, उसके बीच में झोपड़पट्टी है, वहाँ की महिलाएं निकल करके कहीं जा करके कंबल बांट रही है, खाना बांट रही है, लेकिन वो बगल वाली को छोड़ दे रही है। तो उनको भी देखना होगा ना, वो तो आपके पड़ोस के हैं और आपके परिवार हैं वो, क्योंकि पड़ोसी ही परिवार होता है।
जी।
जब आपको दर्द होगा तो वही आपका दुख रहेगा, तो उनके पास तो जाना ही होगा। तो हम लोगों ने उन सबको शुरुआत करते हुए फिर बाहर की ओर प्रस्थान किया।
बेशक, बिल्कुल। और कहते भी ना कि किसी की मदद करने से बेहतर है कि आप उसे आत्मनिर्भर बना दें, ये उसके हक में सबसे बेहतर होगा। बहुत ही अच्छी और बहुत ही खूबसूरत पहल, कोशिश आपकी कहूँगी, सराहनीय कदम, सराहनीय काम। और इसी के साथ मैंने अपने दर्शकों को जैसा बताया था कि आप एक गायक भी हैं, तो चाहूँगी कि आप अपनी गायकी से हमें और हमारे दर्शकों को बिल्कुल।
शौक रखते हैं मैम। तो आज बिहार बिहान का कार्यक्रम है, तो इस बिहार बिहान के कार्यक्रम में थोड़ा सा एक लाइन मैं सुनाता हूँ। पंछियों के शोर से जाना के भोर हो गए, पंछियों के शोर से जाना के भोर हो गए, पुलकित हो गए प्राण, पुलकित हो गए प्राण के जाना के भोर हो गए, पंछियों के शोर से जाना के भोर हो गए।
क्या बात है, क्या बात है। अ, इसी के साथ आपने बहुत सारे नाटकों का निर्देशन भी किया है, उनके लिए लिखा भी है। तो थिएटर से आपका जुड़ाव कब और कैसे हो गया?
देखिए मैम, अगर आपको मंच पर बोलना हो, आप एज ए एंकर हैं तो थिएटर में सबसे पहले जुड़ना होगा। बड़े बड़े आप अगर आईएएस की नौकरी निकालते हैं तो सब कुछ आप निकाल लेते हैं, लेकिन जब इंटरव्यू में जाते हैं तो छट जाते हैं। उसका कारण होता है कि आप सामने वाले की आंख में आंख डाल के बात नहीं कर पाते हैं। आपकी जैसे ही एंट्री किए तो हाथ पैर कप कपाने लगता है। तो रंगमंच ऐसा साधन है और सबसे सस्ता साधन है। आप बिहार आर्ट थिएटर से जुड़ जाइए, किसी भी रंगमंच संस्था से जुड़ जाइए, जहाँ के आप फ्री में एंट्री कर सकते हैं और थोड़ी सी आपके अंदर में प्रतिभा है तो आप एज ए लीड करेक्टर भी कर सकते हैं। तो वहाँ जाने के बाद आप 200, 400, 500 लोगों के सामने में अगर आप प्रदर्शन करते हैं, आप बोलते हैं, तो आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ जाती है और वो आत्मविश्वास जो है दुनिया को किसी भी काम करने में आपको न शर्म लगेगी और ना ही आप हेजिटेशन अंदर से आएगा, वो आगे की ओर आप करिए। तो रंगमंच एक बहुत बड़ी चीज़ है। उसके साथ ही साथ मैंने कई नाटकों को लिखा, खास करके आज समाज में जो नशीले पदार्थ बच्चे तक यूज़ कर रहे हैं, उन सबको दूर करने के लिए मैंने एक निधिया नाटक लिखा था जो नशे पर आधारित था और उसमें बताया गया कि नशे जो है पूरा परिवार को ख़त्म कर देता है और पूरे समाज को एक ऐसा जंग लगाता है जो छूटने से नहीं छूटता है।
बेशक।
और आदमी बहुत फिट फाट है, बहुत हीरो है, लेकिन जरा सा उसको नशा का जो आदत लग गया तो उसके सारे चीज़ों का खात्मा हो जाता है। उस नाटक को मैंने लिखा और कई नाटक के प्रदर्शन किए और बड़े सौभाग्य रहा कि होरी नाटक जो प्रेमचंद का लिखित नाटक है उसमें मैंने लीड करेक्टर भी किया और एक बार उस नाटक को यहाँ से लेकर के दिल्ली तक प्रदर्शन हुई। कई नाटकों में एक स्वर्ग का हलचल है जिसमें बताया गया, जिसमें जाना गया और आज सब लोग जानते हैं कि मनुष्य में जो बुद्धि है वो किसी चीज़ में नहीं है, किसी भी व्यक्ति में या किसी भी धरती पे जो भी है वो इंसान में जितनी बुद्धि है वो जानवर में भी नहीं है, क्योंकि बड़े से बड़े जानवर को इंसान ही उसको टैग करता है, चाहे सर्कस में देखें चाहे अपने जीवन में लाइफ देखें। बड़े से बड़े जो हाथी हो, गाय हो या जो भी हो, आप उसको प्यार से बात करते हैं तो वो आपका गुलाम बन के रहता है, आपकी सेवा करता है और आपका आदर करता है और वफादार होता है इंसान से ज़्यादा।
जी हाँ, बेशक। इसी के साथ आपने जैसे कि बताया कि आपने बहुत सारे नाटकों को लिखा, अभिनय किया। सबसे पसंदीदा अगर आपकी बात करूँ, कौन-सा कैरेक्टर आपके नज़दीक है? सिंगर, राइटर, प्रोड्यूसर, कौन सा?
देखिए, सबसे अच्छा तो हमको लिखने में बहुत मज़ा आता है, चूँकि आसपास के चीज़ों को पता नहीं कैमरा की तरह कैद हो जाता है, तो उसको लिखने में बहुत मज़ा आता है। तो मैं कई तरह का मैंने लिखा भी हूँ, जिसमें निधिया नाटक हो गया, द एग्जामिनेशन हो गया, जो शिक्षा पर आधारित था, और उसमें बताया गया कि युवा पीढ़ी भटके नहीं, कैरियर इज़ द फर्स्ट है। आपका जो पहला कैरियर जो होता है नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, इस कैरियर में आप कहीं भी भटके नहीं, आप अपने लक्ष्य में रहें। हो सकता है कि आपकी सफलता ना मिले, लेकिन मैं कहता हूँ कि हो नहीं सकता है कि आपको सफलता ना मिले, आपको सफलता मिलेगी, कैसे नहीं मिलेगी। और किसी भी चीज़ के लिए आप अगर जान प्राण पूरा लगाए हुए हैं तो आपके समाज के लोग साथ देते हैं, सब लोग साथ देंगे। पैसे घटेंगे तो जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं वो आपको मदद करेंगे। किसी एग्जामिनेशन में जा रहे हैं, आसपास के लोग बाइक पर आपको बैठा के पहुंचा देंगे। और ऐसे कई अवसर मुझे मिले हैं जो मैंने अनुभव किया है और पॉजिटिव वे में सोचा है। ऐसा नहीं कि ऑटो वाले आपसे ज़बरदस्ती पैसा मांगेंगे, उसको प्यार से बोल देंगे भैया आज मेरा एग्जाम है, मेरे पास पैसे नहीं, वो बेचारा अपने आपको बेटा की तरह बैठा करके वहाँ पहुँचाएगा। इस तरह का पॉजिटिव वे मैंने देखा है। और कई बार कई जगह पे हम लोगों की भूख लगी हुई है हमारे टीम को और खाना नहीं है, तो पड़ोस के लोगों ने बना के खिलाया कि भाई ये लोग अच्छा काम करने के लिए आए हैं। तो इसके लिए आप हमेशा तैयार रहिए कि हमेशा काम अच्छा करें तो अच्छा मिलेगा ही।
बेशक, और कहते भी ना कि अच्छे के साथ हमेशा अच्छा ही होता है। इसी के साथ आपसे जानना चाहूँगी कि चूँकि आप थिएटर से जुड़े हुए हैं, तो अगर वर्तमान स्थिति बात की जाए तो थिएटर की क्या स्थिति देखते हैं आप?
देखिए, स्थिति तो बहुत दयनीय है अभी थिएटर की। युवा पीढ़ी के लोग उससे जुड़े हुए भी हैं, बुजुर्ग भी जुड़े हुए हैं, लेकिन सबसे बड़ा थिएटर में एक आता है जो उनको आने के समय में जब शादी वादी हो जाती है तो पैसे की जो कमी होती है उसके कारण वो बट रहे हैं, थिएटर से अलग अलग तरह के कर रहे हैं। लेकिन मैं ये भी कह रहा हूँ कि थिएटर के वजह से वो आगे जी भी रहे हैं और आगे बढ़ भी रहे हैं, क्योंकि उनको काम करने का इतना अंदाजा होता है कि किसी भी चीज़ को अगर बेचते हैं ना वो, तो बड़े अपने अंदाज से वो बेचते हैं और बड़े अपने अंदाज से काम करते हैं और उनको हेजिटेशन करने में दिक्कत नहीं होती है। दर्शकों को भी जब नाटक करते हैं तो दर्शक कई प्रकार के होते हैं जो आपके काम को बड़े प्यार से सुन रहे हैं, जो आप अभिनय कर रहे हैं, लेकिन बहुत ऐसे दर्शक कर रहे हैं उनको कोई मतलब नहीं है, होर्डिंग कर रहे हैं। तो आप दुकानदारी अगर कर रहे हैं, कोई दुकान में आप कर रहे हैं, तो उसमें कस्टमर कई तरह के हैं। आप थिएटर से जुड़े रहे हैं, आपने सब कुछ सहा है, सब कुछ देखा है, तो आपको बिजनेस भी धराधर चलेगा और अच्छा चलेगा और उसको आप अच्छे से ले भी लेंगे।
जी हाँ, बेशक।
तो थिएटर से जुड़ना चाहिए, वर्तमान स्थिति दयनीय हो चाहे अच्छा हो, लेकिन थिएटर से हमेशा हर लोग को जुड़ना चाहिए, कुछ ही दिन के लिए, लेकिन जुड़ना चाहिए।
जी हाँ, बेशक थिएटर हमें बहुत कुछ सिखाता है, जीने की कला भी हमें सिखाता है थिएटर। भले ही आज स्थिति दयनीय है, लेकिन उसके लिए शायद हम सबको मिलकर प्रयास करने की भी ज़रूरत है, दर्शकों को भी थिएटर से जुड़ने की ज़रूरत है।
और एक बात बताना चाहूँगा मैम, नाटक किसी का भी हो, अगर उसमें टिकट सिस्टम है तो हम ही लोग अपने लिए, अपने लोग जो है टिकट ज़रूर लेके जाएं।
जी।
दस रुपये का, बीस रुपये का, पचास रुपये का बहुत नहीं, आप चार सौ रुपया आप भी मॉल में जा कर के, बड़े बड़े बिग बाज़ार में जा कर के आप टिकट कटा करके फिल्म देखते हैं, लेकिन अपने लोग जब प्रदर्शन करते हैं वो छोटा सा टिकट रखता है तो उसको आप नहीं लेते। तो ये स्थिति सुधरेगी जब आप टिकट खुद खरीदेंगे,
जी हाँ, थोड़ी-सी सोच को भी बदलने की ज़रूरत है।
बदलने की ज़रूरत।
जब हम बदलाव चाहते हैं तो खुद में भी हमें बदलाव लाने की ज़रूरत है यहाँ पर।
चूँकि आप एक राइटर भी हैं और बहुत सारे हमारे दर्शक हैं जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और उन्हें भी लिखने का शौक़ है, तो उनके लिए ये मेरा सवाल है कि एक राइटर को किन किन बिंदुओं पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है एक अच्छे राइटर बनने के लिए?
देखिए, एक अच्छे राइटर बनने के लिए और आप विवाद में कभी ना पड़े, उसके लिए सबसे पहले है पॉजिटिव। आपके दिमाग में हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग होना चाहिए। एक सूरज का जब रोशनी पड़ता है तो लोग जलन महसूस करते हैं। क्या आप जानते हैं कि वो कितना आपको प्रोटीन दे रहा है, कितना आपको कैल्शियम दे रहा है, कितनी आपकी ऊर्जा दे रही है शरीर में, आपको बोन को कितना मजबूत दे रहा है। तो आप उनका सूरज का पॉजिटिव तो ढूंढें। आम लोग जब रोड पे निकलते हैं तो तरह तरह की बातें करते हैं। तो तरह तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनकी शिक्षा दीक्षा उस स्तर पे हुई है। आप उस तरह का सोच को बदलाव करें और ख़ास करके युवा पीढ़ी को आना चाहिए और उनको लिखना चाहिए। वो लिखेंगे तो बेहतर लिखेंगे और उनके दिमाग में हमेशा पॉजिटिव आएगा, जिससे समाज में बदलाव आएगा, समाज में परिवर्तन आएगा। एक लेखक तो बहुत बड़ा चीज़ होता है, जो उनके लिखने और कलम के ताकत से तो दुनिया इधर से उधर हो जाती है।
बेशक।
गुलजार साहब ने लिखा या जो भी है, गालिब साहब ने लिखा, जो उनकी कविताएँ हैं, जो उनके उनके साथ लोग जी रहे हैं, जीने की ऊर्जा मिलती है। अभी सत्यनारायण जी हैं, जो अब उनकी उम्र बहुत साथ नहीं बची हो, लेकिन उनके साथ अगर बात करेंगे तो उनकी आवाज़ और उनके जो जीने का तरीका है, लगता है कि वो तो अभी अभी अठारह साल के हैं ही। और उन्होंने बिहार गीत को रचयिता हुए, बिहार के गीत को लिखे। तो आप देखिए कि आप लिखने की कला की कोई उम्र नहीं होती, लेकिन युवा अगर जुड़ते हैं तो उनके लाइफ में बहुत काम देगा, जीवन में बहुत काम देगा, हर एक चीज़ से।
जी हाँ, बेशक। और एक सकारात्मक सोच के साथ और बदलाव के साथ जुड़ने की ज़रूरत है, चाहे वो थिएटर हो, चाहे वो आप राइटर बनना चाहते हो, आप किसी भी फील्ड में जाएं, किसी भी सेक्टर का चुनाव करें, बस एक सोच, पॉजिटिव सोच के साथ जाएं और दिल में एक जज्बा भी रहे कि हम भले ही जो भी कुछ भी बने, लेकिन समाज में एक बदलाव लाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। यहाँ पर आपसे बात करूँगी, चूँकि आप एक अभिनेता भी हैं, तो बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे युवा हैं जो अभिनेता बनना चाहते हैं, अभिनय के क्षेत्र में अपना करियर संवारना चाहते हैं, तो उन्हें आप क्या कुछ गाइडलाइन देना चाहेंगे कि वो इस फील्ड में आने से पहले किस प्रकार अपने आप को पूरी तरह से तैयार करें?
देखिए, अभिनेता बनने के लिए तो घर से ही शुरू हो जाता है। ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है, ऑब्जर्व करना। अपनी मम्मी को ऑब्जर्व कीजिए, पापा को ऑब्जर्व कीजिए, कैसे वो निकलते हैं, कैसे वो बोलते हैं। फिर आप समाज में जब जहाँ भी घूमिएगा वहाँ ऑब्जर्वेशन ज़रूरी है। हम लोग को गांधी मैदान में छोड़ दिया जाता था, गांधी मैदान में जाओ, दिन भर रहो और शाम को आके बताओ क्या हुआ। तो इस तरह से हम लोग गांधी मैदान में ऑब्जर्व करते थे कि वो मेला वाला हाथ तो मेहरबान, कदरदान, थूकदान, पिकदान, जीनत तमान मेहरबान। <laughs> तो वो अपने मिट्टी को भी सोना बना करके बेचता था। तो उस तरह से हम लोगों ने सीखा। तो ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऑब्जर्व करते हैं और फिर बार बार उसकी को लाते हैं और सामने वाले का टोन अगर पकड़ते हैं तो समझिए कि आपके अभिनेता, जितने भी सारे लोग आवाज़ निकालते हैं तो वो सारे जो है टोन को ही पकड़ते हैं, उनकी आवाज़ को कभी नहीं निकाल सकते।
लेकिन उनके टोन और अंदाज़ को पकड़ने के बाद वो राजेश खन्ना का भी बन जाते हैं, कभी अमिताभ बच्चन बन जाते हैं। इस तरह तरह के लोग जो हैं आते हैं, लेकिन ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है एक अभिनेता बनने के लिए।
जी, बेशक, यानी कि ऑब्ज़र्व करें, लोगों को देखें, समझें और ख़ुद में ढालने की कोशिश करें।
हाँ, और साथ ही साथ जो भी अगर किताब है या अखबार आप पढ़ते हैं तो उसको ज़ोर ज़ोर से पढ़ें, भले सामने वाला गर्म होता रहे लेकिन आप पढ़ें।
<laughs>
पढ़ते पढ़ते आपके पास में शब्दों का भंडार आएगा और आपकी तलफ़्फ़ुज़ जो है, ज़ुबान जो है वो थोड़ा साफ़ होगी, जो आमतौर में आप लोग में होता है और हम लोग में थोड़ा कम होता है।
जी, बेशक कह सकते हैं कि आप अगर अभिनेता बनना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपनी ज़ुबान प्रोनंसिएशन को स सही करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
बहुत ज़रूरी है।
इससे लोगों पर अच्छा इम्पैक्ट भी पड़ता है और आगे बढ़ने में बहुत मदद भी मिलती है। अ, यहाँ पर आपसे पूछना चाहूँगी चूँकि आपने अपने बचपन के बारे में बताया कि काफ़ी संघर्ष भरा रहा आपका बचपन। अगर आगे की बात करूँ, किस प्रकार फिर आप वहाँ से निकले, उभरे और आगे बढ़े और इस मुक़ाम तक पहुँचे? उस सफ़र की अगर बात करूँ, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, इस सफ़र में जो आगे बढ़ने का सबसे बड़ा कारण होता है गुरु। आप अगर आपकी गुरु जो भी हैं तो उनके संपर्क में रहना ही आपका सबसे बड़ा मार्गदर्शन होता है। आपका गुरु कभी नहीं चाहेगा कि मेरा स्टूडेंट, मेरा विद्यार्थी, मेरा चेला जो है वो नीचे डाउनफॉल हो। हमेशा वो चाहता है कि वो आगे बढ़े। तो उनके संपर्क में रहते रहें, चाहे वो अभी भी अगर आप चाहें तो हम सारे लोगों का नाम गिना देंगे। जो पहली हमारी मैडम रही जो हमको पढ़ाएँ बच्चे की तरह, माँ की तरह, चूँकि माँ भी बचपन में गुजर चुकी थी, तो अभी हम उन्हीं को माँ बोलते हैं, हिरण पॉल को भी। अब बात भी होता है तो उसी तरह से बात होता है। उनके परिवार में नहीं एक्सेप्ट किया कि हाँ ये हम लोगों का बेटा ही है और परिवार का ही अंग है, भले ही हम अपने अलग फैमिली के तरह जैसे हम जीते हैं वैसे जी रहे हैं। तो वो गुरु जो है अभी भी जितने भी सारे स्कूल कॉलेज में जितने भी सारे गुरु रहे हैं वो लगातार हमारे साथ में रहे और हमेशा वो गलत चीज़ को बताते रहे कि ऐसा ना करना। और 10 साल बाद, 15 साल बाद पता चला कि उन्होंने क्यों मना किया था, क्योंकि उनकी जो दूर दूरदृष्टि है बहुत तगड़ा है। उनकी दृष्टि से आप बच नहीं सकते हैं। उनको पता है कि ऐसा अगर किया तो ये 10 साल बाद ये चला जाएगा, कुछ ना किसी डाउनफॉल हो जाएगा, चाहे वो बिजनेस का लाइन हो, चाहे वो अभिनय का लाइन हो, चाहे अब वो आपके जीवन में जो कैरियर है, शादी है या बाल बच्चे हैं, जो भी है, तो वो सारे चीज़ गुरुओं के साथ में संघर्ष में रहा। अभी हम लोग के साथ में इस समाज सेवा के क्षेत्र में या जितना भी काम करते हैं, कमल नयन श्रीवास्तव जी हमारे साथ में हैं, राजेश बल्लभ जी साथ में हैं, डॉक्टर गोपाल प्रसाद सिन्हा जी हैं, डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी जी हैं, इन लोग से सबसे राय ले लेते हैं। मेरी हेल्थ भी अगर ठीक ठाक है तो डॉक्टर की सलाह से से है, उनके संपर्क में है, उनको गुरु मानते हैं और उनकी बात को मानते हैं, चाहे वो किसी भी तरह से हो, मानना होगा हमको। लोग लगते हैं कि युवाओं पीढ़ी को कि हमारे गार्जियन थोप रहे, हमारे गुरु थोप रहे, थोप नहीं रहे, आपके अच्छे के लिए कर रहे हैं। और गुरु हमेशा करा ही बोलेगा, तो आपको आराम से सुनना होगा, क्योंकि जितना वो करा बोलेगा उतना ही फल आपका मीठा मिलेगा।
जी हाँ, बेशक। भले ही उस वक़्त हमें बातें समझ में नहीं आती हमारे बड़े बुज़ुर्गों की, लेकिन वो हमारे लिए ही होता है। जब हम उस मुक़ाम पर पहुँचते हैं तब जाकर हमें समझ में आता है कि अच्छा ये हमारी बेहतरी के लिए ही कही गई बातें थीं। तो ये था आपका सफ़र गुरुओं की बनिस्बत, उनकी बदौलत आप उस संघर्ष भरे दौर से उभरे और आज इस मुकाम तक पहुँचे। बहुत जगह आप गए होंगे, बहुत सारे आपने समाज सेवा के कार्य किए हैं। उन समाज सेवा कार्यों की अगर बात करूँ, कोई ऐसा लम्हा जो आपके दिल को छू गया हो, जब आपको लगा हो कि नहीं समाज को असल मायनों में हमारी ज़रूरत है, उस लम्हे को चाहूँगी कि आप हमारे साथ शेयर करें।
देखिए, सबसे बड़ा लम्हा तो जो दो साल बीता जो कोरोना काल का, वो सबसे बड़ा लम्हा था। और उस लम्हा में जितने लोग जो जब बीमार होता है आदमी तो उसको सिंपैथी की ज़रूरत है। अगर कोई उसको बोल दिया कि आपको कुछ नहीं होगा, आप जिएंगे आगे, ये कोरोना कुछ भी नहीं है, दवा खाते रहिए, बचते रहिए, आप जी जाइएगा, तो वो जी जी जाता भी है। अगर उनको आप हरका दीजिए कि आप तो गए, आपको कोरोना हुआ, इससे तो कोई बचता नहीं है, तो वो चला गया। तो इन दिनों जो है कोरोना काल के समय में हमारी बहुत सारे ऐसे लोग थे अपने जो बीमार पड़े, तो हम लोगों ने कोशिश किया टीम से कि जाएँ और उनको जा कर के अच्छा एक खाना पहुंचा दें, कम से कम वो खाना खाएं। चूँकि बीमार को एक लिस्ट मिल जाता है कि अब ये नहीं खाना वो नहीं खाना, हम चाहते हैं, हम तो कहते हैं कि बीमार को जो कहता है उसको खिला दीजिए, वो सही फिट हो जाएगा। तो हम लोग ने पहुँचा और कोरोना काल में जा कर के मिले, दूर से ही मिले, मास्क लगा के मिले, सैनिटाइज़र के मिले, जो गाइडलाइन था सरकार का उसको पालन किया, क्योंकि उसको पालन करना पहला था, क्योंकि खुद भी बचना है। और जा कर के उन लोग से मिले, लेकिन बहुत सारे लोग जो नहीं रहे, जिनको शायद कोरोना छुआ भी नहीं था, तो वो तो दर्द है और बहुत दर्द है। जिनके जाने से लोग बोलता है कि आ, किसी के जाने से कुछ होता नहीं है। मैं कहता हूँ किसी के जाने से बहुत कुछ होता है। आज अगर सूरज नहीं उगे तो आप सोच लीजिए क्या होगा, पूरा अंधेरा ही होगा। उसी तरह से घर के लोग सूरज थे, उनके कमाने से, उनके सब कुछ करने से सारा घर परिवार चल रहा था। आज वो नहीं, उनका घर छितर बितर हो गया। ये दर्द तो मुझे है, और जो कोरोना काल बीता है वो भगवान ना करे दोबारा आए इस धरती पर। और जिन सारे लोगों को कष्ट इतना हुआ, इतना हुआ कष्ट की मत पूछिए। किसी के पास में पैसा था तो वो कुछ दिन जी लिए, कुछ ही दिन जी लिए, लेकिन वो तो हर रोज़ ड्यूटी पे जाते थे काम करने के लिए, वो रहेंगे घर पे कैसे? लोग कह रहे हैं कि पैसे वाले जी रहे हैं, नहीं जी रहे थे वो, वो नहीं जी रहे थे, वो भी छटपटा रहे थे, वो भी चाह रहे थे कि हम गरीबों को जाकर मदद करें, पर सरकार की गाइडलाइन है आप घर से नहीं निकलेंगे। वो खाना बना के रखे हुए लेकिन नहीं दे सकते हैं, पुलिस उनको गिरफ्तार कर लेगी।
आप एक राइटर हैं, एक सिंगर हैं, एक एक्टर हैं, साथ ही साथ समाज सेवी भी हैं। अब यहाँ पर मैं आपके जिस रूप की चर्चा करना चाहूँगी वो है राइटर की। जी हाँ, आपका लिखा कुछ मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को सुनाएं, आपका अपना कुछ लिखा।
एक छोटी सी कविता है, मैं सुनाऊंगा।
जी।
कुछ कर गुजर जाऊं ऐसी ही कुछ तमन्ना है, कुछ कर गुजर जाऊं ऐसी ही कुछ तमन्ना है, इस दौर से आगे निकल जाऊं ऐसी ही कुछ तमन्ना है। याद करेगा कल कोई याद करेगा कल कोई मुझको मेरे जाने के बाद, आसमां पे एक निशान छोड़ जाऊँ, ऐसी ही कुछ तमन्ना है।
क्या बात है, याद करेगा मुझे जाने के बाद कोई आसमां पर कुछ ऐसा निशान छोड़ जाऊँ।
कुछ कर गुजर जाऊँ, ऐसी ही कुछ तमन्ना है।
क्या बात है, बहुत ही खूब और बहुत ही खूबसूरत रचना। कहते हैं ना कि इंसान लिखता वही है जो वो सोचता है, वो चाहता है। जैसी आपकी चाहत, जैसी आपकी सोच, वैसी ही आपकी लिखनी। इसी के साथ आपने बहुत सारे समाज सेवा के कार्य किए हैं, या आपने बताया था कि आप प्रशिक्षण भी देते हैं लोगों को, औरतों को, महिलाओं को प्रशिक्षित करते हैं ताकि उनकी आजीविका का साधन हो सके। तो यहाँ पर मेरा सवाल है आपसे कि ऐसे लोग जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और वो भी चाह रहे हैं कि वो प्रशिक्षण ले कहीं से, तो कहाँ से और किस प्रकार वो प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं ताकि अपने जीवन को वो आगे बढ़ा सके आराम से?
देखिए, पटना में भी बहुत सारी संस्थाएँ हैं, सरकार की भी बहुत सारी संस्थाएँ हैं। उपेंद्र महारथी हैं, नई दिशा परिवार है जो पटना सिटी में काम करती है, और पटना में बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जो मुझे जानकारी है। अगर नई दिशा परिवार को भी सर्च किया जाए गूगल पे तो वो आ जाएगा, उसके कॉन्टैक्ट से ही आप जिस एरिया में हैं उस एरिया में भी सिखाने का प्रबंध किया जाता है। सबसे बड़ी बात है कि वो संस्थाएँ पैसा नहीं लेती हैं। जो हुनरमंद महिलाएँ जो प्रशिक्षित हैं पहले से, उनको मदद मांगती हैं कि आपको छोटे से पेमेंट में ही दो घंटा समय दे दीजिए ताकि आप जैसी महिलाएँ हैं कुछ सीख करके वो आगे बढ़ें। तो जैसे आप सबसे पहले आप देख सकते हैं कि दुल्हन की तैयारी हो या पार्टी हो या फंक्शन हो, सबसे पहले ज़रूरत है लोगों के हाथ में मेहंदी। आजकल पुरुषों भी लगाने लगे हैं मेहंदी, और महिलाएं तो लगाती ही हैं। तो उनकी मेहंदी जो है आप सोच लीजिए कितना में आएगा, दस रुपया, बीस रुपया, हार्डली सौ रुपया। लेकिन आमदनी आज तो आप देख रहे हैं शिखर पे पहुंच गया। एक दुल्हन की मेहंदी दस हज़ार से दस लाख तक जा रही है। पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गया है बिहार की मेहंदी, जो मिथिलांचल की परंपरा से चली थी। सीता जी ने पहली बार अपने हाथ में लगाया था और वो आज हर लोग के हाथ में है। तो सबसे पहले उसको सिखाया जाता है, उसके सीखने से उनकी आमदनी बढ़ जाती है और पूंजी कुछ भी नहीं। इसके बाद आता है सिलाई। सिलाई पहली पसंद है। पुरुषों को दे दीजिएगा यहाँ से यहाँ तक सीने के लिए, वो बोर हो जाएगा, सीएगा ही नहीं, सुई फेंक देगा। लेकिन महिलाएं पता नहीं उनके अंदर इतनी जज्बा होती है कि वो आराम से सीती है और बड़े प्यार से सीती है, और उसके साथ साथ में कई काम भी देख लेती है और उसको कंप्लीट करती है। इस तरह से सिलाई का अब डिजाइन आ गया तरह तरह का, तो फैशन डिजाइनिंग का ट्रेनिंग हो गया, तो उसमें थोड़ी बहुत जानकारी जो मार्केट में प्रचलन है वो चल रही है। ब्लाउज का डिजाइन हो गया, वो सारी हमारे जो सीखी हुई महिलाएं हैं वो उनको प्रशिक्षित कर देती है ताकि वो अपना शॉप चला सके। शॉप का भी नहीं चलाने की औकात है, उनके पास में नहीं पैसा है, तो वो वहाँ जाके काम कर लेती है और आहिस्ता आहिस्ता फिर अपना विकास करती है। और आस-पास के पड़ोस के लोग जो हैं उनके बारे में जैसे जानते हैं तो बिना प्रचार के उनके पास पहुंच जाते हैं कि मेरा ये सी दीजिए, मेरा ये सी दीजिए, रहा ये पैसा, ये पैसा रहा, ये पैसा रहा, इस तरह से उनके पास हो जाता है। उसके बाद सबसे पहले आता है घर का सामान जो आप फेंक देते हैं, उनसे सजावट का सामान बनाना, ये प्रशिक्षित करते हैं। जो वेस्टेज सामान है, आज के सबसे बड़ा कूड़ा है वो आपके घर का सामान ही है, सबसे बड़ा कूड़ा, कितना टन कूड़ा निकल रहा है, लेकिन उस कूड़े को अगर सजावट का सामान बन जाता है तो वो बिकेगा मार्केट में भी, आपके घर में भी दिखेगा और अच्छा दिखेगा। शादी के कार्ड हो गए, बॉल हो गए, बहुत सारे ऐसे पेपर हैं जिनको आप फेंक देते हैं या तो जला देंगे, उनसे बहुत सारे सजावट का सामान बनते हैं। दिवाली में वैसे सजावट का सामान काम आता है और वो बिकता है। घरौंदा हो गया, ये सारे प्रशिक्षण हम लोग दिलाते हैं। इसके बाद क्ले मॉडलिंग हो गया, गंगा जी की मिट्टी होती है, मिट्टी की अलग अलग पहचान है। चंदन है इस देश की माटी, तपोभूमि हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा, बच्चा बच्चा राम है। इस तरह का हमारे बिहार के लोगों ने गीत गाया और गीत को लिखा। और इस प्रतिभा को आप देख लीजिए, आप मिट्टी को जिस रूप दीजिएगा उस आकार बन जाएगा। आप जिस धर्म से जुड़े हैं इसका मतलब नहीं है कि आप किसी धर्म से जुड़े हैं, बल्कि अगर आपके दिल में जो आकार आएगी वो आकार बनेगा और वो दिखेगा, और दिखेगा तो बिकेगा, और बिकेगा तो आपका सारे जो घर की समस्याएँ हैं, जब पैसा आने लगेगा तो सब दूर होगा। और हमेशा पॉजिटिव वे में सोचेंगे कि आपने अगर सीखा तो आने वाले दूसरे लोगों को भी हम सिखा दें, तो उनका भी जीविकोपार्जन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जाएगा।
जी हाँ। ये बहुत ही अच्छी बात कही आपने कि आप खुद भी सीखें और औरों को भी सिखाएँ, इससे हमारा भला तो होगा ही होगा, औरों का भी भला होगा। और इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है कि ईश्वर हमें उस श्रेणी में रखे कि हम अपने साथ-साथ औरों का भी भला कर सकें। यहाँ पर बात करूँगी कि आपने बहुत सारे दिव्यांगों के लिए भी काम किया है। किस प्रकार आपने मदद की दिव्यांगों की?
देखिए मैम, सबसे बड़ी बात है कि आ, बहुत सारे पूजा पाठ पे हम विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन भगवान को हाथ जोड़ते हैं, क्योंकि ऐसी एक शक्ति है जिससे मैं बोल पा रहा हूँ, उनकी वजह से सांस ले रहा हूँ, चल फिर रहा हूँ, लोगों को समझ रहा हूँ। तो इस समझते हुए दिव्यांग जो है आपके वो क्या बोलते हैं, वो अभिशाप नहीं है, वो वरदान है, क्योंकि ईश्वर की सेवा करने के लिए मिला आपको, इंसानियत की सेवा करने के लिए मिला है। अगर वो चल फिर नहीं रहे, आप भगवान को आपने देखा नहीं है, वो चल फिर नहीं रहे हैं, तो आप उनको उठाते हैं, प्यार से लाते हैं, सब कुछ करते हैं, उनका मल मूत्र सब कुछ करना पड़ता है और करते हैं। और आपको पता है कि भारत को ओलंपिक सबसे ज़्यादा दिव्यांग नहीं दिलाया इस बार भी, हर खेल में। और उनके पास में बहुत बड़ी शक्ति होती है, उनको एक बार बता दीजिए ना कि ये बॉल को वहाँ मारना है, वो वहीं मारेगा और वो जिताता है, वो खेलता है गेम। और उनके साथ में सिंपैथी के साथ साथ में उनको गेम का, खेल का रुचि बहुत ज़्यादा होता है। और किसी भी तरह का खेल हो, उनको अगर बताया जाए तो वो खेलते हैं और आपके लिए वो लाते हैं। और सरकार ने उनकी सारी बहुत सारी सुविधाएँ की है। एक तो अगर आपका बच्चा या किसी के समाज का बच्चा ऐसा है जो दिव्यांग है और अब उनकी लखनऊ में उनकी खेल होना है, तो सरकार ने उनके आने जाने की व्यवस्था की। आप रेलवे में उनकी छूट है, भारी छूट है, उनके साथ में ले जाने के लिए छूट है। और एक बात और है, अब सरकार ने ऐसी सारी व्यवस्था की है कि उनके लिए गाड़ी प्राइवेट स्थलों पर भी, जहाँ भी बाजार है, बिग बाजार है, वहाँ भी दिव्यांग के लिए आपको गाड़ी, ये सारी व्यवस्था नहीं है तो फिर आपको फाइन भी होगा। तो वो सारी सुविधाएँ हैं। तो आप समझ लीजिए कि उनकी सेवा कर करके ईश्वर से मुलाकात करना, अगर आप ईश्वर से मिलना चाहते हैं तो दिव्यांग की सेवा कीजिए। और मुझे लगता है कि बहुत तरह का मतलब सौ दिन का पाठ है और या एक आध हज़ार का पाठ जो करना वो बेकार है, लेकिन आप इनको सेवा कर दीजिए, आप बहुत अच्छा।
जी हाँ, ये अपनी अपनी सेवा भाव है कि हम क्या करना चाहते हैं। ईश्वर हमें इस मुकाम, इस दिल में जगह दे कि हम औरों की मदद करें और ख़ासकर दिव्यांगों की, बुज़ुर्गों की एक अलग जगह होती है, एक अलग मुकाम होता है। अगर हम उनकी मदद करेंगे तो ईश्वर भी हमारी मदद करेगा।
एक बात और मैम इस पर छोड़ गया था कि यहाँ पे आपको अंतर्ज्योति विद्यालय है, तो मैं वहाँ जन्मदिन अपना मनाता हूँ और आपको यकीन नहीं होगा कि मेरे गेट पे जाते ही वो लोग पहचान लेते कि वो आ गए हैं, जबकि उनकी तो आँख भी नहीं है, महसूस करते हैं, एक्स्ट्रा शक्ति ने उनको दिया है।
जी हाँ, बेशक ईश्वर कहते हैं ना कि एक दरवाज़ा बंद होता है तो सौ दरवाज़े खुल जाते हैं। उसी प्रकार अगर ईश्वर ने कुछ आपके साथ कमी कर दी तो उसके बदले, उसके एवज़ में आपके पास बहुत सारी ऐसी शक्तियाँ होती हैं जिससे कि आप इस दुनिया का आनंद ले सकते हैं। यहाँ पर बात करूँगी कि आपने शिक्षा के माध्यम से भी बदलाव लाने की कोशिश की है। किस प्रकार आप शिक्षा से बदलाव लाना चाहते हैं समाज में?
देखिए, शिक्षा में बदलाव लाने के लिए सबसे पहले बच्चे जो आपके तीन साल चार साल के हो जाते हैं, मतलब सरकार के अनुसार जो पढ़ने लायक हो जाते हैं, तो उसको खेल खेल में ही पढ़ाइए। अगर हाथी दिखाते हैं तो हाथी दिखाइए उनको, छोटा सा खिलौना, और ये हाथी है और हाथी का पूरा मीनिंग बताइए तो वो समझेगा हाथी क्या करता है क्या नहीं करता। एक बार आप बता दीजिए, आप बार बार पूछिएगा बार बार बताएगा। इसी तरह से उन बच्चों को थोड़ा थोड़ा उम्र जब बढ़ता जाएगा तो उनको लिखने और ये सब करने के लिए आप सिखाइएगा, पेंटिंग बनाना सिखाइए, वो सीखेगा और तरह तरह का डिज़ाइन बनाएगा। लेकिन उनके जो हमारे भारत के महापुरुष हैं, ये धरती है महापुरुषों की। अगर बच्चा का रुझान आप देख रहे हैं कि आई है, तो कई आई की कहानी आप उनको सुनाइए कि उनको ने कैसे कहा। आज ए पी जे अब्दुल कलाम के बारे में आप बता रहे थे, उनके बारे में बताइए कहाँ से लेकर के कहाँ तक वो गए, और किसी धर्म और किसी जाति ने उनको बांटा नहीं, वो सिर्फ भारत के रहे और भारत की बात सुनाए और पूरी दुनिया ने उनके बात को माना। तो बच्चों को अगर महापुरुषों की कहानी सुनाएंगे, गांधी जी के बारे में बताएंगे, तो वो समझेंगे और वो जानेंगे।
जी हाँ, बेशक। और आज ज़रूरत भी है कि हम अपने बच्चों को, युवाओं को महापुरुषों की कहानी बताएं, उनके बारे में बताएं, उनसे प्रेरणा उन्हें दें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका अदा यहाँ पर करना चाहूँगी कि आप यहाँ आए और बहुत सारी जानकारियाँ आपने हमें दी। आपकी समाज सेवा को हम दिल से सलाम करते हैं। आपके इस जज्बे, ये जो जज्बा है आपके अंदर, ये हमेशा यूं ही कायम रहे, यही हमारी कामना है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया
आपका भी और आपकी पूरी टीम का भी, और ख़ास करके दूरदर्शन का।
तो दर्शकों, ये थे हमारे आज के ख़ास मेहमान जो कि समाज सेवा के जज्बे से लबरेज थे। इनकी कहानी एक मिसाल है, हम सबको इनसे सीख लेनी चाहिए और ख़ासकर युवाओं से मैं अपील करना चाहूँगी कि आप भी एक जज्बे के साथ आगे बढ़ें और समाज में परिवर्तन लाने में अपना अहम योगदान दें। तो दर्शकों, आपको कैसा लगा हमारा आज का ख़ास कार्यक्रम? अपने फीडबैक, अपने विचार हम तक ज़रूर पहुंचाएं। उसके लिए नोट करें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ लाख एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at the rate Gmail dot com.